हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं सेकंड ग्रेड के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इन क्वेश्चनों को लास्ट तक जरूर देखना। आज का पहला क्वेश्चन है, किस समिति ने मत्स्य संघ के वृहद राजस्थान में विलय की अनुशंसा की है? इनमें से किस समिति ने है वो मत्स्य संघ के वृहद राजस्थान में विलय की अनुशंसा की है? तो एक नंबर ऑप्शन बलवंत राय मेहता समिति, दो नंबर फजल अली और तीन नंबर है वी एन गाडगिल और चार नंबर है शंकर राव। तो इनमें से कौन सी समिति है जो मत्स्य संघ के वृहद राजस्थान में विलय की अनुशंसा की है? तो शंकर राव जो समिति है उन्होंने मत्स्य संघ के वृहद राजस्थान में विलय की अनुशंसा की है। डी ऑप्शन सही होगा, शंकर राव। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ था? यानी मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय है वो कब हुआ था? तो एक नंबर ऑप्शन है अठारह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को, दो नंबर तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को और तीन नंबर ऑप्शन है पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को और चार नंबर है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। तो इसका सही आंसर है पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय हुआ था। सेकंड ग्रेड उन्नीस फरवरी 2019 को एक क्वेश्चन आया था कि मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ था? तो पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राजस्थान का संयुक्त राजस्थान का अप्रैल अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस को किस किसने उद्घाटन किया था? संयुक्त राजस्थान है उसका अप्रैल अठारह उन्नीस सौ अड़तालीस को किसने उद्घाटन किया था? तो एक नंबर ऑप्शन है माणिकलाल वर्मा ने, दो नंबर है जवाहरलाल नेहरू ने, तीन नंबर है महात्मा गांधी ने और चार नंबर है के एम मुंशी ने। तो इसका सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू ने संयुक्त राजस्थान का 18 अप्रैल 1948 को उद्घाटन किया था, जवाहरलाल नेहरू ने। ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड 2019 में पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय कब हुआ था? अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय है वो कब हुआ था? एक नंबर ऑप्शन 26 जनवरी उन्नीस सौ छप्पन, दो नंबर ऑप्शन है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, तीन नंबर ऑप्शन है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ छप्पन, डी ऑप्शन है तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास। इसका सही आंसर है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय हुआ था, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, 25 मार्च 1948 को गठित राजस्थान संघ में निम्नलिखित देशी रियासतों का कौन सा समय सम्मिलित नहीं था? सेकंड ग्रेड 2018 में क्वेश्चन पूछा गया है कि 25 मार्च 1948 को गठित राजस्थान संघ में इनमें से किस देशी रियासत का कौन जो समूह है वो सम्मिलित नहीं था? एक नंबर ऑप्शन कोटा बूंदी झालावाड़ शाहपुरा, दो नंबर डूंगरपुर बांसवाड़ा प्रतापगढ़ टोंक, तीन नंबर उदयपुर डूंगरपुर बांसवाड़ा प्रतापगढ़ और चार नंबर है कोटा बूंदी किशनगढ़ शाहपुरा। इसका सही आंसर है उदयपुर डूंगरपुर बांसवाड़ा व प्रतापगढ़। ये रियासतों का जो समूह है वो 25 मार्च 1948 को गठित राजस्थान संघ में इन रियासतों का समूह है वो ये सम्मिलित नहीं है। बाकी जो अन्य है कोटा बूंदी झालावाड़ शाहपुरा शामिल था, डूंगरपुर है बांसवाड़ा है, प्रतापगढ़ है, टोंक है, कोटा है, बूंदी है, किशनगढ़, शाहपुरा है, ये सभी थे। लेकिन उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ वाले जो ये ग्रुप है ये इनमें से शामिल नहीं थे। तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिट्टी कृष्णमाचारी किस राज्य के दीवान थे? बिट्टी कृष्णमाचारी किस राज्य के दीवान थे? एक नंबर ऑप्शन मेवाड़, दो नंबर जोधपुर, तीन नंबर जयपुर और चार नंबर है जैसलमेर। सही आंसर है इसका जयपुर। बिट्टी कृष्णमाचारी है वो जयपुर राज्य के दीवान थे। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, शंकर राव देव समिति का गठन जो धौलपुर भरतपुर राज्यों की जनता इस बात के लिए राज्य राय जानने के लिए किया गया था कि वे राजस्थान अथवा उत्तर प्रदेश किसमें मिलना चाहते हैं। तो इस समिति में अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे? तो अध्यक्ष सहित इसमें तीन सदस्य थे। डी ऑप्शन सही होगा, तीन। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य संघ के अंतर्गत निम्न में से कौन से देशी राज्य सम्मिलित किए गए थे? मत्स्य संघ के अंतर्गत निम्न में से कौन से देशी राज्य सम्मिलित किए गए थे? ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड में दो बार पूछा गया क्वेश्चन है। सेकंड ग्रेड 26 अप्रैल 2017 को, सेकंड ग्रेड 2010 हिंदी के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है दो बार। मत्स्य संघ के अंतर्गत निम्न में से कौन से देशी राज्य सम्मिलित नहीं थे? एक नंबर कोटा बूंदी झालावाड़, दो नंबर है डूंगरपुर बांसवाड़ा प्रतापगढ़, तीन नंबर है जयपुर जोधपुर बीकानेर जैसलमेर, चार नंबर है अलवर भरतपुर धौलपुर और करौली। मत्स्य संघ के अंतर्गत निम्न में से कौन से देशी राज्य सम्मिलित किए गए थे? ये हमें पूछा गया है। तो इसके लिए आप याद रखिए ए, बी, सी और डी। ए से अलवर हो जाएगा और बी से भरतपुर हो जाएगा और सी से करौली हो जाएगा और डी से धौलपुर हो जाएगा। इसलिए मत्स्य संघ के जो देशी राज्य है उन्हें याद करने की ट्रिक है A B C D, Alwar, Bharatpur, Dholpur और करौली। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य संघ का प्रथम राज प्रमुख किस रियासत का शासक बना था? ये क्वेश्चन पीटीआई तेरह मई 2015 को पूछा गया क्वेश्चन है। मत्स्य संघ का प्रथम राज प्रमुख किस रियासत का शासक बना था? एक नंबर ऑप्शन है अलवर, दो नंबर भरतपुर, तीन नंबर है धौलपुर और चार नंबर है करौली। सही आंसर है इसका धौलपुर। मत्स्य संघ का प्रथम राज प्रमुख है वो धौलपुर रियासत का शासक बना था। सी ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कितने सोपानों में सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ था? कितने सोपानों में सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ था? एक नंबर एक सोपान में, दो नंबर दो सोपान में, तीन नंबर तीन सोपान में और चार नंबर चार सोपान में। सही आंसर इसका दो सोपानों में। जो सिरोही है, सिरोही राज्य है, उसका दो सोपानों में राजस्थान में विलय हुआ था। बी ऑप्शन सही होगा दो। अगला है, अजमेर का राजस्थान में विलय हुआ था। अजमेर का राजस्थान में विलय हुआ था। सेकंड ग्रेड 2014 में क्वेश्चन पूछा गया है। एक नंबर ऑप्शन उन्नीस सौ सैंतालीस में, दो नंबर उन्नीस सौ उनचास में, तीन नंबर उन्नीस सौ पचास में और चार नंबर है उन्नीस सौ छप्पन में। इसका सही आंसर है उन्नीस सौ छप्पन में अजमेर का राजस्थान में विलय हुआ था। डी ऑप्शन सही होगा उन्नीस सौ छप्पन में। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान दिवस मनाया जाता है। राजस्थान दिवस है वो मनाया जाता है। एक नंबर ऑप्शन पीटीआई सात नवंबर 2012 को। सेकंड ग्रेड 2010 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है। एक नंबर तीस मार्च तीस मार्च को, दो नंबर इकतीस मार्च को, तीन नंबर नौ मार्च को और नौ जनवरी को और डी नंबर ऑप्शन है सात जनवरी को। इसका सही आंसर हो जाएगा तीस मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है, या तो आपको पता ही होगा तीस मार्च को राजस्थान दिवस मनाया जाता है। अगला है स्वतंत्रता से पहले, स्वतंत्रता से पहले राजस्थान में कितने रियासतें थी? तो स्वतंत्रता से पहले कितने रियासतें थी ये आप छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं। एक नंबर ऑप्शन अठारह, दो नंबर उन्नीस, तीन नंबर बीस और चार नंबर है इक्कीस। इसका सही आंसर हो जाएगा उन्नीस। स्वतंत्रता से पहले राजस्थान में उन्नीस रियासतें थी, बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सिरोही का राजस्थान में विलय कब हुआ था? सिरोही का राजस्थान में विलय कब हुआ था? सेकंड ग्रेड 2010 में क्वेश्चन पूछा गया है। एक नंबर ऑप्शन है तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास, दो नंबर उनतीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास, तीन नंबर है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास और डी ऑप्शन है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को सिरोही का राजस्थान में विलय हुआ था। सी ऑप्शन सही होगा छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य संघ का उद्घाटन हुआ था। मत्स्य संघ का उद्घाटन कब हुआ था? सेकंड ग्रेड 2010 में क्वेश्चन पूछा गया है। एक नंबर ऑप्शन 12 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस, दो नंबर ऑप्शन 14 दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, सी ऑप्शन है 17 मार्च उन्नीस सौ उनचालीस अड़तालीस और डी ऑप्शन है 27 दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस को। इसका सही आंसर हो जाएगा 17 मार्च उन्नीस सौ उनतालीस को मत्स्य संघ का उद्घाटन हुआ था 17 मार्च उन्नीस सौ अड़तालीस को। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की सभी रियासतों को मिलाकर के राजस्थान यूनियन का गठन करने हेतु 25-26 जनवरी उन्नीस सौ छियालीस को राजपूताना, गुजरात व मालवा के नरेशों का सम्मेलन किसने बुलाया था? तो एक क्वेश्चन 2010 के अंदर पूछा गया सेकंड ग्रेड में, तो उसमें नरेशों का सम्मेलन हुआ था, उसमें बुलाया गया था। एक नंबर ऑप्शन मेवाड़ मेवाड़ महाराणा, दो नंबर जयपुर महाराणा, तीन नंबर कोटा महाराव, तीन नंबर डूंगरपुर महाराव। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेवाड़ महाराणा को बुलाया गया था। राजस्थान की सभी रियासतों को मिलाकर के राजस्थान यूनियन का गठन किया गया था, जिसमें 25 और 26 जून उन्नीस सौ छियालीस को राजपूताना, गुजरात में मालवा के नरेशों का सम्मेलन किसने बुलाया था? तो मेवाड़ महाराणा ने बुलाया था। ये ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, 25 मार्च सन 1948 को संयुक्त राजस्थान में जिस रियासत का विलय हुआ था वह थी एक नंबर ऑप्शन सिरोही, दो नंबर भरतपुर, तीन नंबर प्रतापगढ़ और चार नंबर है अलवर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रतापगढ़। सी ऑप्शन इसका सही होगा।
25 मार्च सन 1948 को संयुक्त राजस्थान में प्रतापगढ़ रियासत का विलय हुआ था। सी ऑप्शन सही होगा। अगला है राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप जिस तारीख से है तो वह है सेकंड ग्रेड 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप जिस तारीख से है, एक नंबर पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, दो नंबर तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास और सी ऑप्शन है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, डी ऑप्शन है एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान राज्य का वर्तमान स्वरूप है वो तैयार हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है उन्नीस सौ उनचास में वृहद राजस्थान का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? उन्नीस सौ उनचास में वृहद राजस्थान का प्रधानमंत्री किसे बनाया गया था? एक नंबर ऑप्शन गोकुल भाई भट्ट, दो नंबर हीरालाल शास्त्री, तीन नंबर जयनारायण व्यास और डी ऑप्शन माणिक्यलाल वर्मा। इसका सही आंसर हो जाएगा हीरालाल शास्त्री। उन्नीस सौ छियालीस में वृहद राजस्थान का प्रधानमंत्री है वो हीरालाल शास्त्री को बनाया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है वर्तमान राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया पूर्ण हुई। वर्तमान राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया पूर्ण हुई है एक नंबर ऑप्शन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, दो नंबर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को, सी ऑप्शन तीस मार्च उन्नीस सौ पचास को, डी ऑप्शन है तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को वर्तमान राजस्थान निर्माण की प्रक्रिया पूर्ण हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। अगला क्वेश्चन है मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री बनाए गए थे, यानी मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री है वो किसे बनाए गए थे? ये क्वेश्चन सेकंड ग्रेड 2010 में पूछा गया क्वेश्चन है। मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री पीएम कौन था? एक नंबर उदयभान सिंह, दो नंबर है के एम मुंशी और सी ऑप्शन है मास्टर आदित्येंद्र और डी ऑप्शन है शोभाराम। तो इसका सही आंसर है शोभाराम। शोभाराम को इसका पीएम पीएम बनाया गया था मत्स्य संघ का, तो डी ऑप्शन इसका सही होगा शोभे शोभाराम। तो आज के क्वेश्चन हैं वो कैसे लगे, इससे आगे क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलने वाले हैं। तो चैनल पर आप नए हैं चैनल सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना।